नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव में महज कुछ महीनों का वक्त शेष रह गया है। ऐसे में तमाम दलों के तरफ से चुनावी पिच बननी शुरू हो गई है। रणनीति और राजनीति दोनों ही चरम सीमा पर है और इसे लोकसभा चुनाव से ठीक पहले BJP ने नई टीम की घोषणा की, जिस घोषणा के बाद देश की सियासत तेज हो गई है। जी हां, जो BJP के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने जिस लिस्ट की घोषणा की, उनमें दो मुस्लिम चेहरों को जगह दी गई है, जहां ये माना जा रहा है कि एक बार फिर BJP ए टू जेड के समीकरण को साधने की कोशिश में लगी हुई है। जी हां, ये वही समीकरण है जो bihar के सियासत में Tejashwi Yadav अपनी पार्टी के जरिए सा-, साधने की कोशिश में लगे हुए हैं, यानी कि सभी वर्ग, सभी समुदाय और सभी धर्मों को एक साथ लेकर चलने की। जहां BJP के बारे में ये धारणा रही है कि वो एक समुदाय के साथ चलती है, लेकिन इस नई लिस्ट में जो चेहरे सामने आए हैं, जो नाम घोषित हुए हैं, उस नाम को लेकर अब पूरे देश की सियासत में BJP के इस नई लिस्ट की चर्चा सबसे चरम पर है। दरअसल लोकसभा चुनाव 2024 से पहले BJP की नई टीम की घोषणा शनिवार को हुई। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की ओर से जिस टीम की घोषणा की गई, उनमें 13 राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, 8 राष्ट्रीय महामंत्री, 1 राष्ट्रीय महामंत्री संगठन, 1 राष्ट्रीय सह संगठन कोषाध्यक्ष और सह कोषाध्यक्ष और 13 राष्ट्रीय सचिवों के नामों का ऐलान किया गया। जेपी नड्डा की टीम में चुनावी राज्यों को साधने की कोशिश की गई है। नई टीम में सबसे अधिक चर्चा यूपी से आने वाले तारिक मंसूर की हो रही है, जिन्हें पार्टी का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है। इसके साथ ही केरल से आने वाले अब्दुल्ला कुट्टी को भी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया है। हालांकि अब्दुल्ला कुट्टी पहले से ही इस पद पर थे। 2024 के चुनाव से पहले पार्टी की ओर से यह संकेत है कि आने वाले चुनाव में BJP इस बार कुछ अलग करने वाली है। पसमांदा मुसलमानों तक पार्टी अपनी पहुंच बनाने में जुटी हुई है। नई टीम में जगह पाए तारिक मंसूर भी पसमांदा मुसलमान है। पिछले दिनों जब ये चर्चा हुई कि इस बार लोकसभा चुनाव में BJP अधिक मुस्लिम उम्मीदवारों को मैदान में उतार सकती है, तो क्या ये उस ओर एक संकेत है? गौरतलब है कि अब्दुल्ला कुट्टी शुरू से BJP में नहीं रहे, पहले वाम दल और फिर कांग्रेस में रहे, लेकिन पीएम मोदी की तारीफ के बाद दोनों जगहों से उन्हें निष्कासित कर दिया गया। जून 2019 में वो BJP में शामिल हुए। उन्हें पहले केरल BJP का उपाध्यक्ष बनाया गया, उसके बाद 2020 में कुट्टी को राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बनाया गया। पार्टी की ओर से एक बार फिर उन पर भरोसा जताया गया है। BJP की नई टीम में पार्टी के मुस्लिम चेहरे के तौर पर तारिक मंसूर को जगह मिली है। फिलहाल वो BJP के विधान परिषद के सदस्य हैं। वो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर भी रह चुके हैं। तारिक मंसूर पसमांदा मुसलमान हैं। BJP के साथ ही देश के प्रधानमंत्री भी पसमांदा मुसलमानों का जिक्र कर चुके हैं। दरअसल पसमांदा मुसलमानों को लेकर BJP काफी समय से रणनीति तैयार कर रही है। यूपी निकाय चुनाव में BJP ने एक प्रयोग किया था जो काफी हद तक सफल भी रहा। यूपी निकाय चुनाव में पहली बार सबसे अधिक मुस्लिम मुस्लिम उम्मीदवारों को BJP ने टिकट दिया। 400 के करीब मुस्लिम उम्मीदवारों में से 60 से अधिक चुनाव जीत गए। कुछ समय पहले रामपुर की स्वार सीट पर हुए उपचुनाव में BJP ने मुस्लिम कैंडिडेट उतारा, जिसकी जीत हुई। पसमंदा समुदाय से आने वाले दानिश अंसारी को यूपी में मंत्री बनाया गया। पसमंदा मुसलमानों को लेकर जो तैयारी चल रही थी फॉर्मूले का, यूपी निकाय चुनाव में टेस्ट था और एक कदम आगे बढ़कर पार्टी से लोकसभा चुनाव में भी आजमा सकती। बहरहाल लोकसभा चुनाव 2024 के लिए BJP अलग अलग रणनीति पर काम कर रही है। इस बार माना जा रहा है कि BJP पहले के मुकाबले अधिक मुस्लिम उम्मीदवारों को लोकसभा चुनाव में उतार सकती है। हाल ही में पार्टी के अल्पसंख्यक मोर्चा का कहना था कि करीब सड़सठ सीटें हैं जहां पार्टी मुस्लिम उम्मीदवारों को उतार सकती है। अभी चुनाव में वक्त है, लेकिन BJP की जो नई टीम बनी है उससे इस ओर संकेत मिलते हैं कि पार्टी इस चुनाव में कुछ अलग करने वाली है। साल 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव का समय जैसे जैसे नजदीक आ रहा है, BJP की रणनीति तेज होती जा रही है और इस बार खास तौर पर BJP अपना फॉर्मूला देश के मुसलमानों पर जो है वो साधने की कोशिश कर रही है, जहां मुसलमान उम्मीदवारों को BJP मैदान में उतारने की तैयारी में है, जहां एक बड़े वोट बैंक को अपने खेमे में वो ले सके। अब देखने वाली बात यह है कि क्या देश बदलाव की बयार देखेगा इस लोकसभा चुनाव में? क्या BJP एक नया रुख लेकर जनता के सामने खुद को पेश करेगी? आपको क्या लगता है? कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।